Hello dear friends, most welcome to this video. My name is Sunil. I am the India's leading digital marketing coach and founder of Just Bazaar. किस तरीके से वेबसाइट से पैसे कमाते हैं, डिजिटल मार्केटिंग में करियर कैसे बनाते हैं, डिजिटल कोच कैसे बने, इन सारे टॉपिक्स के ऊपर मैं आपके लिए कोर्सेज लेकर आता हूँ, वीडियोस लेकर आता हूँ। और आप कोई भी क्वेश्चन अगर मुझसे पूछते हैं उसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो आपको मिलने वाला है related to digital marketing, affiliate marketing, influencer marketing, digital coaching, webinars, email marketing, social media agency. ये सारे टॉपिक्स के ऊपर आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं ईमेल के द्वारा, वीडियोस के ऊपर कमेंट करके, और जैसे आपको अच्छा लगे। फेसबुक के ऊपर मेरा ग्रुप है करियर बिल्डिंग स्कूल ग्रुप, और टेलीग्राम के ऊपर भी है हमारा ग्रुप करियर बिल्डिंग, तो वहाँ आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। और इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि वेबिनार को हिंदी में क्या कहते हैं। अब आपको लगेगा कि टॉपिक बड़ा अजीब सा है, बट अजीब सा नहीं है। लाखों लोग इस आ, को जानना चाहते हैं कि वेबिनार को हिंदी में क्या कहते हैं। अब वो क्यों जानना चाहते हैं? क्योंकि कोविड के बाद, कोविड कोरोना के बाद आ, बहुत बड़ा टेक्नोलॉजिकल रिवॉल्यूशन हुआ, तकनीकी क्रांति। ज़्यादातर लोग इंटरनेट के माध्यम से एक दूसरे से जुड़ रहे हैं। बिजनेस ओनर्स अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं इंटरनेट के माध्यम से, और डिजिटल कोचेज, मेरे जैसे डिजिटल कोचेज, वो ऑनलाइन पढ़ाना चाहते हैं physics, chemistry, biology, fitness, finances, commerce और डिजिटल मार्केटिंग और इंग्लिश और व्हाटएवर, सब कुछ ऑनलाइन चल रहा है। और मैं मानता हूँ कि ये बहुत फ़ायदेमंद भी है। आने जाने का टाइम बचता है, पैसे की बर्बादी नहीं होती है, और हम ज़्यादा देर तक चीज़ों को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, और बाकी टाइम को हम यूज़ कर सकते हैं असाइनमेंट कंप्लीट करने में, एक्सरसाइज करने में, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने में। So it's a very good thing. तो वेबिनार को हिंदी में क्या कहते हैं, इसके ऊपर मैंने एक ब्लॉग पोस्ट लिखी है, उसमें भी मैंने बताने की कोशिश की है कि वेबिनार को हिंदी में क्या कहते हैं। तो वेबिनार को हिंदी में क्या कहते हैं, इससे पहले हमें ये समझना होगा कि वेबिनार क्या है। सो webinar seminar है। सेमिनार्स क्या होते हैं? सेमिनार्स होते थे पहले, पहले क्या अभी भी होते हैं। <laughs> तो सेमिनार्स एक बड़ा हॉल ले लिया जाता है और वहाँ पर बहुत सारे लोगों को बुलाया जाता है, और वहाँ दो तीन चार स्पीकर होते हैं, कोचेज होते हैं, मेंटोर्स होते हैं, लीडर्स होते हैं। वो सारी जो पब्लिक आई होती है उसको बताते हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में, सर्विस के बारे में या ट्रेनिंग के बारे में। तो वो होता है सेमिनार। सेमिनार में कुछ लोग बोलते हैं, एक दो तीन चार पाँच दस भी हो सकते हैं, और हजारों लोग या सौ पाँच सौ लोग बैठ के सिर्फ देख रहे होते हैं, समझ रहे होते हैं और नोट्स बना रहे होते हैं। This is called seminar, इसे सेमिनार कहते हैं। कॉन्फ्रेंस क्या होती है? कॉन्फ्रेंस होती है कि जहाँ पे दस बीस लोग हों मैक्सिमम 20, इससे ज़्यादा लोग तो कॉन्फ्रेंस में मुश्किल ही होते हैं। कोई बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है तो ज़्यादा भी हो सकते हैं, बट जनरली कॉन्फ्रेंस में 10-20 लोग होते हैं या 30 भी हो सकते हैं, मतलब बहुत कम लोग होते हैं, छोटा ग्रुप होता है जहां सभी लोगों से बात की जाती है, वो अपने व्यूज़ देते हैं, अपने आइडियाज़ देते हैं और फिर नोट्स बनाकर उसको एक कंक्लूजन निकाला जाता है, या बाद में फिर एक फॉलोअप मीटिंग होती है, वो होता है कॉन्फ्रेंस जहाँ सभी लोग अपनी बात रख सकते हैं। और एक होता है सेमिनार जहाँ कुछ लोग बोलते हैं और हजारों लोग या 100, 500, 200 लोग सुन रहे होते हैं, नोट्स बना रहे होते हैं। अब जब ही यही कॉन्फ्रेंस ऑनलाइन होती है तो इसको हम गूगल मीट या जूम पे करते हैं और उसको हम ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस बोलते हैं। और जब सेमिनार ऑनलाइन होता है तो उसे वेबिनार बोलते हैं। कॉन्फ्रेंस में सभी लोग अपने वीडियो कॉल पर अनम्यूट करके बोल सकते हैं, अपने अपने आइडियाज़ एक्सप्रेस कर सकते हैं। बट वेबिनार में स्पीकर को ही राइट होता है, बाकी लोग अनम्यूट नहीं कर सकते अपने आप को। बट अगर स्पीकर चाहे तो किसी को पैनलिस्ट बनाकर उसको थोड़ी देर के लिए बोलने की अनुमति दे सकता है, राइट, डिपेंडिंग ऑन की क्या रिक्वायरमेंट है सिचुएशन की और वो स्पीकर क्या चाहता है। जैसे कि सेमिनार में भी कभी किसी को बुला लिया जाता है, तो इसी तरीके से वेबिनार में भी आपको बोलने का मौका मिल सकता है। तो वेबिनार को हिंदी में क्या कहते हैं और सेमिनार को हिंदी में क्या कहते हैं? तो सेमिनार को पहले हम समझेंगे कि हिंदी में क्या कहते हैं। तो सेमिनार को हिंदी में बोलते हैं संगोष्ठी या परिसंवाद, गोष्ठी। इसका मतलब होता है गोष्ठी, परिसंवाद वही कि जहां पर बहुत सारे लोग बैठे हों और अपने विचारों का आदान प्रदान करें या ट्रेनिंग करें। तो संगोष्ठी, इसको हम सत्संग भी कह सकते हैं। अब सत्संग में क्या होता है कि सत्संग में होता है कि बहुत सारे लोग जो धार्मिक रखते हैं अपनी श्रद्धा, वो इकट्ठे होकर बातचीत करते हैं या भजन गायन करते हैं। तो ये सत्संग ना होकर संगोष्ठी है। संगोष्ठी, संग माने साथ में, गोष्ठी माने बातचीत। बहुत सारे लोग साथ में आके बातचीत करते हैं, इसको कॉन्फ्रेंस या सेमिनार कहते हैं। और जो इंटरनेट के माध्यम से हो वह वेबिनार है, और जो ऑफलाइन हो सेमिनार है। तो आई होप ये छोटी सी वीडियो आपको मज़ेदार लगी होगी। और ब्लॉग का लिंक मैंने डिटेल में जहाँ पे लिखा है कि वेबिनार को हिंदी में क्या कहते हैं, तमिल में, मलयालम में क्या कहते हैं, वो सब भी मैंने नोट किया है, मेंशन किया है वहाँ पे, तो उसका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें। मेरी कम्युनिटी से जुड़े फेसबुक पर, उसका भी लिंक मैं दे दिया है। करियर बिल्डिंग स्कूल फेसबुक के ऊपर ग्रुप है, टेलीग्राम के ऊपर ग्रुप है, और ईमेल आईडी भी मैंने दे दिया है, जिससे कि आप कोई क्वेश्चन हो आपका डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, डिजिटल करियर कैसे बनाएं, वेबसाइट से पैसे कमाएं, ये सारे टॉपिक्स के ऊपर आपका डाउट हो कुछ भी तो आप पूछ सकते हैं। Thank you very much for watching this video. Have a nice time.